हेलो गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे APRIL 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs. इससे पहले जनवरी, फरवरी और मार्च की भी current affairs की वीडियोस आ चुकी हैं। आप अपना रिवीजन कर सकते हैं उन्हें देख के किसी भी एग्जाम में जाने से पहले। सारे current affairs उसमें एग्जाम ओरिएंटेड हैं। और विदाउट एनी फर्दर डिले हम अप्रैल की वीडियो भी स्टार्ट करते हैं। Which Indian tea has got the European Union GI tag? GI tag का मतलब होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। ये एक ऐसी चीज़ को दिया जाता है जो एक पर्टिकुलर जगह की नेटिव हो, वहाँ बोई जाती हो या बनाई जाती हो और उसके जैसी चीज़ और कहीं ना मिलती हो। जीआई टैग को मिलने से उस चीज़ को ऑथेंटिकेशन भी मिल जाती है कि आप उसकी क्वालिटी के ऊपर आंख बंद करके भरोसा कर सकते हैं। तो ये टैग मिला है कांगड़ा टी को। कांगड़ा टी एक कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश में, वहाँ उगाई जाती है। और india में जीआई टैग्स कई सारी चीज़ों को मिले हैं, वो स्टेट वाइज भी मिलते हैं, डिस्ट्रिक्ट वाइज भी मिलते हैं, लेकिन कांगड़ा टी को यूरोपियन यूनियन का जीआई टैग मिला है। Researchers of which IIT have developed a device to detect adulteration in milk. मतलब अब आप अपने घर पे पता कर सकते हैं कि आपके दूध में मिलावट है या नहीं। आईआईटी मद्रास के रिसर्चर्स ने एक पॉकेट फ्रेंडली डिवाइस बनाया है जो 30 सेकंड के अंदर दूध का दूध और पानी का पानी कर देगा। ये बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव डिवाइस है जिसके थ्रू आप पता लगा सकते हैं कि आपके यहाँ जो दूध आ रहा है उसमें किसी तरह का सॉल्ट, स्टार्च या कोई भी चीज़ मिला रखी हो तो। तो इसका आंसर है IIT Madras. Who is the new CEO of Hero MotoCorp? Hero MotoCorp के नए सीईओ बने हैं अभी निरंजन गुप्ता। नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Niranjan Gupta. Who became the most followed person on Twitter? आज के समय में ट्विटर पे सबसे ज़्यादा फॉलोइंग रखने वाले इंसान बन गए हैं एलॉन मस्क। 44 बिलियन खर्च करने के बाद इतना तो वो डिज़र्व करते ही हैं। इनसे पहले ये खिताब था बराक ओबामा के पास। बराक ओबामा सबसे ज़्यादा फॉलोड थे ट्विटर पे, लेकिन अब एलॉन मस्क बन चुके हैं और बराक ओबामा दूसरे नंबर पे हैं। तीसरे नंबर पे हैं जस्टिन बीबर। एलॉन मस्क को 2021 में Times person of the year का भी अवार्ड दिया गया था। Who has been elected as the Vice President of International Boxing Association? अब बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ india के जो चीफ हैं अजय सिंह, उन्हें ही इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान से इनका नाम याद रखिएगा, अजय सिंह। ऐसे ही इनके साथ आप विश्वनाथन आनंद का भी नाम याद रखिएगा, उन्हें फिडे का वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है। फिडे एक इंटरनेशनल चेस की रेगुलेटरी बॉडी है, तो उसका वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है विश्वनाथन आनंद को।
Which country has recently tested an under water nuclear capable attack drone? इस कंट्री के पास ऐसे काम करने के लिए बहुत सारे फंड्स हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ नॉर्थ कोरिया की, जिसके लीडर हैं किम जोंग उन और नॉर्थ कोरिया की कैपिटल है प्योंगयांग। नॉर्थ कोरिया के पास एक under water nuclear capable attack drone है। इसका टेस्ट इन्होंने पहले भी किया था और सफल परीक्षण एक बार और इन्होंने किया है। Agriculture innovation mission for climate has been launched by which country along with USA? Climate smart agriculture यानी कि एग्रीकल्चर की ऐसी प्रैक्टिसेस जो क्लाइमेट को बिल्कुल भी हार्म नहीं करेंगी। ये प्रोग्राम शुरू किया था usa ने यूएई के साथ मिलकर। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि हाल ही में india ने भी इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर लिया है। Agriculture innovation mission for climate. The programme PM Shri is an initiative of which ministry? PM Shri मतलब प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग india, ये इनिशिएटिव है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का। इस इनिशिएटिव के अंडर ढाई लाख गवर्नमेंट स्कूल्स में से नौ हज़ार गवर्नमेंट स्कूल्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है और इन स्कूल्स में एजुकेशन की क्वालिटी बढ़ाई जाएगी और उसकी डाइवर्सिफिकेशन पे भी ध्यान दिया जाएगा। Which country has become the thirty first member of NATO, North Atlantic Treaty Organization, जो 1949 में बनाया गया था, उसके 30 मेंबर थे अभी तक और उसका इकतीसवां मेंबर बना है अब फिनलैंड, जो कि रशिया के लिए बहुत बुरी खबर है। रशिया पिछले तेरह महीने से यूक्रेन के साथ वॉर में है और वो वॉर उन्होंने इसीलिए छेड़ी थी क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि यूक्रेन नेटो का मेंबर बने। रशिया तो लड़ाई में बिजी रहा, पीछे पीछे फिनलैंड मेंबर बन गया। अब फिनलैंड के साथ एक कंट्री और है जो नेटो का मेंबर ऑलमोस्ट बनते बनते रह गई, टर्की ने वोट नहीं किया जिसकी वजह से वो रह गए। उस कंट्री का नाम आप मेरे को कमेंट में लिखकर बताइए कि ऐसी कौन सी कंट्री है। Hundred percent railway electrification has been done in which state? अभी हाल ही में हरियाणा ऐसी स्टेट बन गई है जहाँ पर रेलवे पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड हो चुकी है और ये पहली नहीं दूसरी स्टेट है। इससे पहले यूपी भी कर चुका है। यूपी में भी हंड्रेड परसेंट रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन है। Who was appointed as the head of NASA's moon to Mars program? NASA जो usa की स्पेस एजेंसी है, इसके मून टू मार्स प्रोग्राम के लिए हेड अपॉइंट किया गया है अमित क्षत्रिय को। अमित एक इंडियन अमेरिकन इंजीनियर हैं जिनकी एक्सपर्टीज़ है सॉफ्टवेयर और रोबोटिक्स में और इन्हें मून टू मार्स प्रोग्राम के लिए हेड अपॉइंट किया गया है। नासा 1958 में बना था और इसके हेडक्वार्टर्स हैं वॉशिंगटन डीसी में।
India has set a target of how much of defence exports by 2026. हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के अकॉर्डिंग हमारे डिफेंस एक्सपोर्ट्स 2026 में चालीस हज़ार करोड़ रुपए के पार पहुँच जाएँगे, जिसकी शुरुआत हम अभी से कर चुके हैं। आप लोगों को पता होगा कि फिलीपींस से हमें ब्रह्मोस मिसाइल का ऑर्डर मिला है। ब्रह्मोस मिसाइल जो india और रशिया ने मिलकर बनाई थी। Foundation of SAARC Writers and Literature has honoured a special literary award to whom? ये अवार्ड दिया गया है शेख मुजीबुर रहमान को। ये बांग्लादेश के प्रेसिडेंट रह चुके हैं और वाइडली इन्हें बंगबंधु के नाम से भी जाना जाता है। Who has recently launched the Aravalli Green Wall project? Aravalli Green Wall project को लॉन्च किया है भूपेंद्र यादव ने। भूपेंद्र यादव ये हैं Union Minister for Environment, Forest and climate change. इस प्रोजेक्ट के अंडर अरावली रेंज के चारों तरफ पाँच किलोमीटर का बफर एरिया बनाया जाएगा। बेसिकली चार स्टेट्स जहां अरावली रेंज फैली हुई है, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात और दिल्ली, ये बफर एरिया इन स्टेट्स में बनाया जाएगा। Asia's largest 4 metre liquid mirror telescope has been unveiled in which state? ये मिरर टेलीस्कोप को अनवील किया गया है उत्तराखंड में। उत्तराखंड। अब आप मेरे को बताइए कि उत्तराखंड के सीएम और गवर्नर कौन है, कमेंट में लिख के बताइए। Second edition of AFI Index 2023 was hosted by which city? AFI Index ये एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है जो india और अफ्रीकन कंट्रीज़ के बीच में है। अफ्रीका की 24 कंट्रीज़ हैं जिन्होंने इस एक्सरसाइज में पार्ट लिया है और इसका दूसरा एडिशन होस्ट कर रहा है पुणे। पुणे में एक्सरसाइज होस्ट की जाएगी। Which country has given permission to NHPC Limited to study the Seti River Hydroelectric Project? Seti River Hydroelectric Project पहले china करने वाला था नेपाल के साथ, लेकिन वो नेपाल को बीच में लटका के चले गए, इसलिए अब नेपाल के साथ ये प्रोजेक्ट कर रहा है india. india की एनएचपीसी लिमिटेड कंपनी ने ये प्रोजेक्ट लिया है और इससे नेपाल को फ़ायदा ये होगा कि जो एनर्जी प्रोड्यूस होगी इस इलेक्ट्रिक, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट से, उसका 21.9%, ऑलमोस्ट 22% एनर्जी नेपाल को दी जाएगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। Pension Fund Regulatory and Development Authority has increased the age limit of Lokpal from 65 years to, अब लोकपाल की अपर एज लिमिट पाँच साल बढ़ाकर सत्तर साल कर दी गई है, 70 years.
CM of which state has launched School Chalo Abhiyan on first April 2023? School Chalo Abhiyan Uttar Pradesh की सरकार द्वारा शुरू किया गया है और इसे इस साल लखनऊ से शुरू किया गया है। पिछले साल 2022 में इसे श्रावस्ती में शुरू किया गया था और इसका मेन एम है स्टेट का लिटरेसी रेट बढ़ाना। Which state or union territories government has announced 2000 rupees per month to children who have lost their parents due to COVID-19? COVID nineteen के चलते जिन बच्चों ने अपने माँ बाप को खो दिया उनकी सहायता करने के लिए दो हज़ार रुपये की राशि देने का प्रावधान शुरू किया है पुडुचेरी की सरकार ने, Puducherry's government. Okay, so this is the end of the video. ये एक छोटी सी वीडियो थी बीस क्वेश्चंस की आपके रिवीजन के लिए। किसी भी एग्ज़ाम में जाने से पहले एक बार इसे देख के जाइएगा और मन लगा के पढ़ाई करिए। And thank you for watching.